दोस्तों, जैसा कि हमने पढ़ा था नाउन के बारे में संज्ञा, तो जो संज्ञा है उसे English में नाउन कहा जाता है और संज्ञा में संज्ञा जेंडर यानी कि नाउन जेंडर, जेंडर को चार भागों में विभाजित किया गया है और जेंडर के ज़्यादातर क्वेश्चन जो हैं tradesman, airforce, by group, navy, MR और पुलिस और विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जामों में आते रहते हैं। तो आज इसको हम बिल्कुल बेसिक रूप से पढ़ेंगे। आप देखेंगे यहाँ स्क्रीन पे कि जेंडर को चार भागों में विभाजित किया गया है। ज़्यादातर हम जेंडर के बारे में ये जानते हैं कि एक मेल होता है और एक फीमेल होता है, लेकिन इसमें सबसे पहले हम यहाँ देखें तो मस्कुलाइन जेंडर, सबसे पहले जेंडर जो है वो चार भागों में विभाजित किया गया है, ये हमने पढ़ा है। और इसमें हम देखें, ये हमने जेंडर को चार भागों में विभाजित किया गया है। सबसे पहले मस्कुलाइन जेंडर, जिसे हम पुल्लिंग कहते हैं हिंदी में, ऐसे नाउन जो मेल सेक्स को व्यक्त करते हैं उन्हें मस्कुलाइन मस्कुलाइन जेंडर कहते हैं। उदाहरण के लिए tiger, power, violence, father, sun, summer, time, thunder etcetera. Number दो पे है फेमिनिन जेंडर, that in स्त्रीलिंग। स्त्रीलिंग जो नाउन जो नाउन फीमेल सेक्स को व्यक्त करते हैं उन्हें हम फेमिनिन जेंडर कहते हैं, यानी कि स्त्रीलिंग कहते हैं। हिंदी में पुल्लिंग और स्त्रीलिंग ये वहाँ पे संज्ञा के रूप में लिए जाते हैं। संज्ञा का ही ये रूप है कि हम किसी को किस नाम से पुकारते हैं और लिंग के आधार पर उनके जेंडर निर्धारित होते हैं। तो that is tigress, women, lioness, mother, sister, peace, nature, earth, goddess. Number तीन पे हम देखें, नंबर तीन पे है कॉमन जेंडर। कॉमन जेंडर ऐसे नाउन जो स्त्री एवं पुरुष दोनों के लिए प्रयुक्त होते हैं उन्हें कॉमन जेंडर कहते हैं। हमने पिछले इस नाउन चैप्टर में, हमने संज्ञा के चैप्टर में पढ़ा था कि वहाँ पे ही और शी यानी कि हिज और हर का प्रयोग कई बार डाउटफुल हो जाता है, तो वहीं ये वही शब्द आ रहे हैं जैसे child, baby, teacher, servant, student, cousin, infant, thief, neighbour. तो कॉमन जेंडर ऐसे नाउन जो स्त्री एवं पुरुष दोनों के लिए प्रयुक्त होते हैं उन्हें कॉमन जेंडर कहते हैं। आगे है न्यूटर जेंडर, नपुंसक लिंग। ऐसे नाउन जो उन निर्जीव वस्तुओं को व्यक्त करते हैं जो ना मेल हैं और ना फीमेल हैं, न्यूटर जेंडर कहलाते हैं, जैसे copy, book, room, paper, TV, box etcetera. तो ऐसे ऐसे नाउन को हम, ऐसी संज्ञा को हम नपुंसकलिंग कहते हैं। आइए आगे हम कुछ इंपॉर्टेंट टाइप्स इसके पढ़ते हैं जो कि ज़्यादातर competitive Exam में आते हैं। तो हम देखें सबसे पहले टाइप में कुछ ऐसे केसेस में मस्कुलाइन नाउन के बाद ई डबल एस लगाने से फेमिनिन नाउन बनाया जा सकता है। For example first that is author, authoress, host, hostess, jaw that is a जज, मेयर, मेयरेस, कवि, poet, poetess, tutor, tutoress, ship. तो आगे हम देखें जैसे गैंट, दैट गैंटेस, दानव, उसके बाद hare, heiress, lion, lioness, priest, priestess, tailor that the tailoress. तो ये इंपॉर्टेंट वर्ड जो हैं ज़्यादातर पेपर्स में आते रहते हैं, ज़्यादातर वर्ड्स वही लिए गए हैं। आगे टाइप टू में कुछ केसेस में मस्कुलाइन नाउन के अंतिम वोबल एवं उसके पहले आने वाले कॉन्सोनेंट को हटाकर ई डबल एस जोड़ने से भी फेमिनिन नाउन बन जाता है। यानी कॉन्सोनेंट वोबल जैसे for example actor, actress, benefactor, benefactress. तो ये यहाँ पे आप देखें hunter, huntress, prince, princess, waiter, waitress, ambassador, ambassador, negro, negress, director, directress, tiger, tigress. तो इस केस में हम देखें, हमने देखा कुछ केसेस में फेमिनिन नाउन के अंतिम वोबल के अंतिम वोबल एवं उसके पहले आने वाले कॉन्सोनेंट को हटाकर ई डबल एस लगा दिया जाता है तो फेमिनिन नाउन बन जाता है। अब हम चलें टाइप थ्री पे। टाइप थ्री पे टाइप थ्री पे आप देखें केसेस कंपाउंड मस्कुलाइन के फर्स्ट अथवा सेकंड शब्द में कुछ परिवर्तन किया जाता है। ऐसे केसेस में कंपाउंड मस्कुलाइन कंपाउंड जैसे मैन, तो यहाँ पे मैन और यहाँ पे that is man servant, maid servant, washer. यहाँ पे आप देखें जो शुरू का शब्द है स्टार्टिंग का वो वाशर वैसे का वैसा है और लास्ट का चेंज कर दी गया है woman. Buck, rabbit that is a doe, rabbit, brother in law that is sister in law, he bear, she bear. यानी हाफ ऑफ वर्ड जो है वो चेंज हुआ है, बाकी वैसे का वैसा ही रखा हुआ है। तो इसी तरह भी हम इसको चेंज कर सकते हैं। Bull calf that is the cow calf, that the jackass that is the jenny ass, that the headmaster that the headmistress, mankind that is Milkmaid, postmaster that is postmastress. मैं आपको बता दूं ये ज़्यादातर वर्ड्स लिए गए हैं जो ज़्यादातर आपके प्रीवियस competitive Exam में आए हुए आए हुए हैं। Peacock that the peahen, that the landlord, landlady, father in law, mother in law, he god, she god, step father, step mother, cook sparrow that the hen sparrow, cock sorry cock sparrow that the hen sparrow, dog wolf, witch wolf, step brother that the step sister, grandson that the granddaughter. Type four में हम देखें <clears throat> कुछ केसेस में मस्कुलिन शब्दों में कुछ चेंजेस किया जाता है और एवं अंत में ई डबल एस लगाने पर फेमिनिन Noun बन जाता है। कुछ चेंजेस आप देखें तो यहाँ आप देखें emperor, empress, that the governor, that the governess, duke, duchess, that the god, goddess, that the master, mastress and the आप यहाँ पे देखें कि इस केसेस से पहले भी हमने ई डब्ल्यू एस के Noun पढ़े, तो उन कुछ केसेस में इनको चेंजेस किया जा सकता है। That the last five foreign words एवं अन्य विविध शब्दों में मस्कुलिन एवं फेमिनिन जेंडर नीचे दिए गए हैं। इनको किसी विशेष नियम के तहत परिवर्तित नहीं करते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा था यूनिवर्सल जो लैंग्वेज English लिखने का जो शब्दों को जो लिखने का तरीका है वो यूनिवर्सल नहीं है, और इनकी जो प्रोनाउंसिएशन भी है, इनके जैसे वर्ड भी हैं, वो भी कई कंट्रीज़ में अलग अलग रूप में लिखे जाते हैं। तो उसी के चलते कुछ आ, इसमें जेंडर में भी डायरेक्ट शब्द यहाँ पे आपके सामने हैं जो ज़्यादातर पेपर्स में आते रहते हैं। जैसे for example that is important also, administrator that the administratrix, that the executor, that the executrix, that the lad, that is the lass, that the prosecutor, that the prosecutress, that is sultan, that is the sultana, that is boar, that is saw, brother and that is sister, colt, filly, dog, bitch, buck, no, doe, sorry doe, earl, that is courtesan, monk, nun, gender, goose, hart, roe, horse, mare, king, queen, man, woman, Mr., Mrs., sheep, Eve, son, daughter, uncle, aunt, fox, vixen, ox, cow, Caesar, the Testator, the testatrix, bachelor, maid, boy, girl, cook, hen, drake, duck, drone, bee, bull, cow, father, mother, bridegroom, bride, gentleman, lady, he, she, wife, husband, lord, lady, male, female, nephew, niece, sir, madam, widow, widower, widow, wizard, witch. तो हम ये वर्ड जो हैं, ज़्यादातर ये वर्ड्स लिए गए हैं, ज़्यादातर ये वर्ड लिए गए हैं जो आपके पेपर्स में competitive Exam में आते रहते हैं। ये बहुत ही बेसिकल पार्ट है लैंग्वेज को सीखने का, English को सीखने का, और यहाँ से इसको करना और ज़्यादा आसान हो जाता है। ज़्यादातर ये आपके एरर में भी, आपको जो फाइंडिंग द एरर आता है निकालने के लिए लैंग्वेज में, English टेस्ट में, English competitive English टेस्ट में, तो वहाँ भी ये आपके लिए सहायक होता है। नमस्कार दोस्तों, आप बने रहे हैं हमारे साथ और ज़्यादा जानकारी, ज़्यादा वीडियोस के लिए आप Army Guru नाम का एक ऐप है, उसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ फ्री में भी और कुछ अदर कोर्सेज भी वहाँ डाले गए हैं। इसी के साथ आपका धन्यवाद।